गुरु पूर्णिमा के मौके पर राजमोहला इस्थीत गुरुद्वारे में विशेश किस्म का पानी पीने के लिए संगत में आई ये सभी लोग एकत्र हुए थे बताया गया कि ये पानी पीने से शरी स्वस्त तंदुरुस्त तो रहता ही है वही अने का साथ बिमार्या भी इससे दूर हो रही है यानि ये पानी अमरत के समान है हाला कि यह पानी ना किसी तरह का अभिमंत्रित था न चमतकारिक लेकिन खासियत यह धी की गंगाजल और आबे जमजम जैसा इसका स्वाद और शुद्धता थी आईए अब हम आपको बता दे कि गुरू द्वारे में ही यह पानी किस तरह उपलब्द हुआ दर असल यह पानी यहां लगाई गई एक मशीन से शुद्ध होकर गिलास के माध्यम से लोगों के होटों से गले में होता हुआ शरीर में पहुच रहा था ठीक उसी तरह जैसा यहां दिखाई दे रहा है एक वेग्यानीक तक्निक के आधार पर वेबिन माध्यमों से फिल्टर होकर काच की तरह साफ नजर आ रहा यह पानी इस मशीन के द्वारा उपलब्द कराया गया है सिख समाज के ही मिश्टर M में से सिंग द्वारा यह मशीन लगवाई गई है आईए उनी से समझते हैं आखिर इस मशीन और पानी की खासियत क्या है मशीन है यह जपान की टेक्नोलोजी है इसको अगर मैं एक वर्ड में अगर मेंशन करूँ तो यह एक अमरत है आज गुर्दवारे में सही माइने में एक अमरत बटा जाएगा और कैंगेन वाटर की अगर मैं विशेशता बताओं तो यह मिरिकलेस वाटर है इसकी तीन में प्रॉपर्टीज है जिसके कारण से यह मिरिकलेस वाटर कहलाया जाता है जो गोमुत्र, सौरी गोमुत्र पाली, अपना चश्मेशाही, आवे जम्जम जो प्रॉपर्टीज उनमें है वही चीज इस कैंगेन वाटर मशीन में है गुरू द्वारे में लगाई गई इस मशीन में विशेश सयोग मिश्टर तिवारी का भी रहा है सयोग सी गुरू पुर्णिमा को उनका जन्मदिन था, तो इससे बहतर मोका हो नहीं सकता था आईए उनसे भी समझे इस मशीन और पानी की खास यह इसकी खास यह जो पानी देता है यह आपको लाइब वाटर देता है आपको पानी निकलता है जो ईसन ने आपको पानी दिया था पीने के लिए बनाई है जो कि आपको एक नेचुरल उत्पाद देता है बना कि इस तरह की मारियों में ज्यादा है यह लगबग थाउजंड प्लस बीमारियां नॉन टू अनॉन टू साइंस मनलब जो साइंस जानती है जो नहीं भी जानती उन वीमारियों पर भी पानी काम करेगा हाँ नॉर्मली सिर्फ आपको जैसे पानी आप रेप्लेस करना है आपको पानी उस पानी की जगह जो आप पी रहे हो उसकी जगह पूरा पानी यहीं पीना है तो वैसे लेके साम करते हैं वाकई में इस मश्राइब